गुड मॉर्निंग। आज का टॉपिक है ईंधन। तो इस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे कि ईंधन क्या होता है और ईंधन की परिभाषा, ईंधन के आवश्यक गुण कौन से होते हैं। जैसे ईंधन के गुण होते हैं ज्वलन ताप और ईंधन का ऊष्मीय मान। ईंधन का ऊष्मीय मान डिपेंड कर आपका कहलाता है उच्च ऊष्मीय मान और निम्न ऊष्मीय मान। और इसके बाद बम कैलोरीमीटर और ईंधन के प्रकार। तो जैसे कि हम लोग सभी जानते हैं कि ईंधन वे पदार्थ कहलाते हैं जो जलने पर ऊष्मा तथा प्रकाश उत्पन्न करते हैं और उस ऊष्मा का इस्तेमाल हम लोग घरेलू उपयोग में या फिर किसी भी कारखाने में उस ऊर्जा का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे घरों में देखा होगा कोयले से खाना बनाया जाता है तो ऊष्मा ही है, कोयले को जलाया, कोयले से जो ऊष्मा प्राप्त हुई उसका हम लोग ने दैनिक जीवन में उसका इस्तेमाल किया। दूसरा, ईंधन पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, ये भी ईंधन है। इनको जलाने पे हमें ऊष्मा प्राप्त होती है। जितने भी थर्मल प्लांट होते हैं वो कोयले से चलाए जाते हैं। जितने भी आपके वाहन हैं वो या तो पेट्रोल से चलते हैं या फिर डीजल से चलते हैं, वो भी ईंधन है। मिट्टी का तेल, ये सब ईंधन है। तो हम लोग वो कह सकते हैं कि वे पदार्थ जो वायु अथवा ऑक्सीजन में दहन किए जाने पर अधिक मात्रा में ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न करते हैं तथा जिनका उपयोग घरों अथवा उद्योगों में किया जाता है, ईंधन कहलाते हैं। जब किसी ईंधन को ऑक्सीजन के साथ जलाया जाता है तो यह रासायनिक अभिक्रिया को हम लोग कहते हैं दहन, दहन या कंबशन। दहन के फलस्वरूप कोई भी ईंधन ऊष्मा तथा प्रकाश को उत्पन्न करता है। सेकंड आते हैं ईंधन के गुण। एक होता है ज्वलन ताप और ईंधन का ऊष्मीय मान। ज्वलन ताप विभिन्न ईंधनों का दहन अलग-अलग होता है। जैसे आपने देखा कि यदि आप दो ईंधन की बात करें कि एक हो गया पेट्रोल या लकड़ी या कागज़ या लकड़ी, तो इन दोनों के तापमान अलग-अलग होते हैं। किसी भी ईंधन को जलने के लिए एक निर्धारित तापमान चाहिए होता है। जब उस निर्धारित तापमान पर उस ईंधन का टेम्परेचर पहुंच जाता है तभी वो ईंधन जलेगा। जैसे आपने देखा मोमबत्ती के पास आप लकड़ी को लाए तो लकड़ी तुरंत नहीं जलेगी, कुछ देर लगेगा, धीरे धीरे उसका टेम्परेचर बढ़ेगा और इतना बढ़ जाएगा जिस तापमान, मतलब जो तापमान उसको जलने के लिए चाहिए था उतना जब उसको तापमान प्राप्त हो जाएगा तभी लकड़ी जलेगी। इसके पहले लकड़ी में कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होगी।
और उसी के सापेक्ष यदि उतने से कम तापमान में यदि आप कागज़ को ले जाते हो, कागज़ जलना स्टार्ट कर देती है, तो ये क्या है, इसका ज्वलन ताप कहलाता है, इग्निशन पॉइंट। इग्निशन पॉइंट जहाँ पर कोई भी ईंधन जलने के लिए वह निर्धारित तापमान ग्रहण करता है। जैसे कहते हैं विभिन्न ईंधनों का दहन अलग-अलग तापमानों पर होता है। किसी ईंधन का दहन करने के लिए उसे इतना गर्म करना पड़ता है कि उसमें से अधिक मात्रा में वाष्प निकलने लगे। सबसे पहले जब किसी ईंधन को जलाया जाता है तो सब उससे पहले उसमें धुआं टाइप का निकलता है, वेपराइजेशन होता है, उसी को कहते हैं वाष्प। प्रत्येक ईंधन की यह अवस्था लाने के लिए एक निश्चित ताप की ज़रूरत होती है और इस ताप से कम ताप पर इस ईंधन का दहन नहीं हो सकता है। यह कम से कम ताप जिस पर किसी ईंधन का दहन प्रारंभ होता है ज्वलन ताप कहलाता है। सेकंड आते हैं ईंधन का ऊष्मीय मान। ईंधन का ऊष्मीय मान कहलाता है किसी ईंधन की इकाई मात्रा के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा को ईंधन का ऊष्मीय मान कहते हैं। मतलब इकाई इकाई द्रव्यमान का कोई ईंधन लाए और आपने उसको जलाया और जलाने पर जो आपको ऊष्मा प्राप्त हुई वही कहलाती है इसके ऊष्मीय मान। ऊष्मीय मान में दो प्रकार के ऊष्मीय मान होते हैं, एक होता है उच्च ऊष्मीय मान और द्वितीय होता है आपका निम्न ऊष्मीय मान। उच्च ऊष्मीय मान को कहते हैं हाई कैलोरीफिक वैल्यू, निम्न ऊष्मीय मान को कहते हैं लो कैलोरीफिक वैल्यू। तो हम लोग इसके उच्च ऊष्मीय मान की बात करेंगे। उच्च ऊष्मीय मान उन ईंधनों को कहते हैं जिनके दहन दहन पर उत्पन्न जलवाष्प को संघनित मानते हैं और ऐसा होने पर मुक्त हुई गुप्त ऊष्मा का मान भी ऊष्मीय मान से जुड़ा हुआ होता है। यहाँ पर हम दूसरे शब्दों में ऐसा कह सकते हैं कि यदि एक कोयला है और कोयले में थोड़ी भी मॉइस्चर है, मॉइस्चर या नमी है, और जब आपने उस कोयले को जलाया तो सबसे पहले उसकी वाष्प निकली, वाष्प प्लस कोयले को जलाने पर जो ऊष्मा प्राप्त हुई, तो कोयले को जलाने पर जो ऊष्मा प्राप्त हुई वो और वाष्प दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वही कहलाएगा हाई कैलोरीफिक वैल्यू। प्लस आप ये कह सकते हैं किसी भी फ्यूल को बर्न कराया गया तो आपने बर्न किया या इसको जलाया, जलाया प्लस उसकी जो बाष्प थी, बाष्प का जो संयोजन होगा वही कहलाएगा उच्च ऊष्मीय मान। लेकिन निम्न ऊष्मीय मान में बाष्प को हटा बाष्प को हटा दिया जाता है, सिर्फ उसको जलाने पर जो हमें ऊष्मा प्राप्त होती है उसे कहते हैं निम्न ऊष्मीय मान। तो आशा करते हैं आप ये समझ समझ चुके होंगे कि जब किसी भी ईंधन को जलाया जाता है तो ईंधन के जलने पर जो ऊष्मा प्राप्त होती है प्लस वो और उसके साथ जो मॉइस्चर उसके निकला वाष्प हुई, तो वाष्प प्लस कोयले का ईंधन का दो दोनों के जो मिक्सचर है वही कहलाता है उच्च ऊष्मीय मान।
मतलब बाष्प प्लस जो जलाने पर ऊष्मा प्राप्त हुई, हाई कैलोरीफिक वैल्यू कहलाती है। लो कैलोरीफिक वैल्यू में आप जो बाष्प ऊर्जा है उसको आप कंसीडर नहीं करते हैं निम्न ऊष्मीय मान में। फिर आते हैं बात बम कैलोरीमीटर, और इसको ऊष्मीय मान को माप, मापते हैं British thermal unit B T H U या ब्रिटिश थर्मल थर, थर्मल यूनिट के माध्यम से आप इसको नापते हैं। फिर आते हैं कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर वर्क कैसे करता है और होता क्या है। कैलोरीमीटर में हम किसी भी ईंधन का कैलोरी मान निकालते हैं कि किसी भी ईंधन को जलाने पर कितनी उसमें कैलोरी उत्पन्न हुई, इसका ज्ञात हम बम कैलोरीमीटर के माध्यम से करते हैं, जहां पर ये फिगर दिया हुआ है बम कैलोरीमीटर का। ये बाहरी जो आवरण है ये बम कैलोरीमीटर का है, जिसमें ये एक प्याला है या एक कप है। कप के अंदर 50 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर ऑक्सीजन को यहाँ पर भरा गया है और ये पूरा एरिया पानी से कवर है। इस पानी के अंदर एक थर्मा थर्मामीटर डाल दिया और दूसरा डाला बिडोलक। बिडोलक का काम होगा पानी को चलाते रहना, जिससे क्या होगा कि सभी जो पानी है वो एक जगह, मतलब हर जगह उसका तापमान एक जैसा होता रहे। मान लीजिए यदि यहाँ पर गर्मी हीट ज़्यादा हो गई तो यहाँ का एरिया ज़्यादा बढ़ जाएगा। बिडोलक क्या करेगा, इस पानी को रोटेट कराता रहेगा, जिससे क्या होगा कि सभी जगह पानी का एक तापमान निश्चित हो जाए। फिर इसमें लगा दिया आपने थर्मामीटर। जब पानी हीटअप हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, तो थर्मामीटर बता देगा कि कितना इसमें टेम्परेचर प्रोड्यूस हो गया। तो इस प्याले के अंदर आपने किसी भी ईंधन का कैलोरी मान ज्ञात करना है, वो इसके अंदर रखेंगे। ये पूरा पार्ट बंद रहेगा। विद्युत के द्वारा इसको, स्पार्क के द्वारा इस ईंधन को जलाया जाएगा। जलाने पर जो ऊष्मीय मान यहाँ पर उत्पन्न होगा वो थर्मामीटर से मेजर कर लिया जाएगा। जलाने के पहले जो तापमान आया वो नोट किया गया और जलाने के बाद जो तापमान आया वो आपने नोट किया, और दोनों को एक जो बाद में जो तापमान आया उससे पहले वाले को घटा देने पर जो आपकी वैल्यू आई वही कहलाता है कैलोरीफिक वैल्यू। किसी भी ईंधन के जलाने पर जो ऊष्मा हमें ऊष्मा प्राप्त होती है। फिर इसके बाद होता है ईंधन का वर्गीकरण। ईंधन तीन प्रकार के होते हैं, ठोस, द्रव, गैस। ठोस में आते हैं लकड़ी, कोयला, कोयले के टाइप आते हैं पीट कोयला, लिग्नाइट कोयला, बिटुमिन कोयला। द्रव ईंधन में आते हैं पेट्रोल, डीजल, केरोसिन। गैस ईंधन में आते हैं ऑयल गैस, एलपीजी, सीएनजी और बायोगैस। जहाँ पर कोयले में कुछ, जहाँ पर इसका कार्बन की मात्रा ज़्यादा होती है वही कोयला अच्छा माना जाता है। अच्छे ईंधन की विशेषताएं क्या होती हैं कि इसका ज्वलन ताप कम होना चाहिए, इसका ऊष्मीय मान अधिक होना चाहिए, इसका ज्वलन अवतरित होना चाहिए और इससे कम भी नहीं होना चाहिए, इसके दहन में हानिकारक गैसें नहीं निकलनी चाहिए और ईंधन हमारा सस्ता हो, जलाने के बाद धुआं, गैस या राख आदि ना उत्पन्न हो। फिर आते हैं ईंधनों के प्रकार। ईंधन मुख्य रूप से तीन प्रकार होते हैं, ठोस, द्रव, गैस। जहाँ पर ठोस को दो भागों में बांटा गया, प्राकृतिक ईंधन जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं उन्हें कहते हैं प्राकृतिक ईंधन, और जो हम खुद निर्मित करते हैं उन्हें कहते हैं कृत्रिम। जैसे चारकोल या कोल, ये तो होते हैं कृत्रिम ईंधन, और जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं लकड़ी का कोयला या लकड़ी, ये हमारे कहलाते हैं प्राकृतिक ठोस ईंधन। द्रव ईंधन में आते हैं प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक पेट्रोलियम पदार्थ आते हैं जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं, और कृत्रिम होते हैं जो मनुष्य शोधन द्वारा इनको बनाता है, जैसे केरोसिन तेल, केरोसिन तेल, डीजल, अल्कोहल इत्यादि। गैस ईंधन में आते हैं प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक में रहते हैं जो प्रकृति से हमें प्राप्त होते हैं, और कृत्रिम में प्रोड्यूसर गैस, कोल गैस, तेल गैस, भट्टी गैस इत्यादि। तो आशा करते हैं कि आप ईंधन के बारे में समझ गए होंगे। धन्यवाद।